Hello hi दोस्तों, मैं हूं sajida. तो फ्रेंड्स, हमेशा की तरह मैं इस बार भी एक सिंपल सा नुस्खा लेकर आई हूं जिससे आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। दोस्तों, अगर आपके दांत पीले हो गए हैं किसी भी कारण से तो आप इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई कर सकते हो। इससे आपके दांत परमानेंटली वाइट हो जाएंगे दोस्तों, वो भी नेचुरल तरीके से। मात्र 1 मिनट से आपका इतना बड़ा फ़ायदा हो सकता है। तो चलिए मैं आपको वीडियो में बता देती हूँ कि एग्जैक्टली हमें करना क्या है, इस नुस्खे को हमें किस तरह से बनाना है, मात्र 1 मिनट में ये किस तरह से काम करेगा। तो चलिए फटाफट से मैं आपको बता देती हूँ।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले मैं एक ले लूँगी छोटा सी बॉल और मैं उसमें ऐड करूँगी बेकिंग सोडा। जी हाँ दोस्तों, बेकिंग सोडा, ये खाने वाला सोडा नहीं है, बेकिंग सोडा है और इससे अच्छा रिज़ल्ट आपको कहीं नहीं मिलेगा। बेकिंग सोडा ही आपको लेना है। तो बेकिंग सोडा के बाद मैं लूँगी थोड़ा सी नमक। जी हाँ दोस्तों, वाइटनिंग के लिए नमक बहुत ही बेस्ट होता है। तो इन्हें थोड़ा से मिक्स कर लेंगे। अब दांतों की ब्लीचिंग के लिए हमें ऐड करना है विटामिन सी, यानी कि नींबू। जी हाँ दोस्तों, कई लोग कहते हैं नींबू नहीं नींबू, तो आप जो बोलते हो वो ले लो, लेकिन लेना है लेमन। ओके, अब इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। तो ये देखिए दोस्तों, ये थोड़ा सा मिक्स हो गया है। अब मैं विनेगर ऐड करूँगी। ये बेस्ट रिजल्ट के लिए बहुत ही अच्छा काम करेगा दोस्तों। ज़्यादा नहीं ऐड करना है वरना बहुत ही ज़्यादा लिक्विड ही फॉर्म में बन जाएगा और आप अच्छे से ब्रश की तरह नहीं कर पाओगे इससे। तो थोड़ा सी नींबू लेना है और थोड़ा सी विनेगर भी। देखिए इस तरह से कुछ पेस्ट बनना चाहिए। कुछ ज़्यादा ही ले लेंगे तो फिर लिक्विड फॉर्म में बनकर तैयार होगा और आप अच्छे से इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों, इस तरह से जब बन जाए तो आपको क्या करना है, मैं देखिए कैमरे के नज़दीक से आपको दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हो इस तरह से बनाने के बाद आपको ब्रश की हेल्प से आप इसे यूज़ कर सकते हो या फिर आप अपनी फिंगर के हिसाब से ले सकते हो, जैसा भी आप इस्तेमाल करना चाहे कर सकते हो, मगर हफ्ते में 2 बार ही करना है, ज़्यादा नहीं करना है। बेस्ट रिज़ल्ट के लिए 2 बार करना है, वरना आप एक बार ही कर सकते हो फ्रेंड्स, क्योंकि हमने यहाँ पर बेकिंग सोडा का इस्तेमाल किया है। कुछ दिन में आप इसका रिज़ल्ट देखते देखते आपके दांत एकदम वाइट हो जाएंगे फ्रेंड्स। आपको कोई भी ट्रीटमेंट कराने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। आप घर में ही सिंपल तरीके से इस नुस्खे को ट्राई करके अपने दांत की पीलेपन को हटा सकते हो हमेशा के लिए। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.